तो प्यारे बच्चों, आज मैं आपके समक्ष क्लास सेवन सब्जेक्ट Sanskrit का पंचमः पाठ लेकर उपस्थित हूँ। पाठ का नाम है सुवचनानि। श्लोक, पहला श्लोक है, पहला सुवचन है, विद्या विवादाय धनं मदाय शक्तिः परेषां परिपीडनाय। खलस्य साधोर्विपरीतमेतत् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। फिर एक बार, विद्या विवादाय धनं मदाय शक्तिः परेषां परिपीडनाय। खलस्य साधोर्विपरीतमेतत् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। अन्वयः, खलस्य विद्या विवादाय धनं मदाय शक्तिः परेषां परिपीडनाय। साधोः एतत् विपरीतं ज्ञानाय दानाय रक्षणाय च। सरलार्थः, यदि दुष्टानां समीपे विद्या भवति तर्हि ते अस्याः उपयोगं विवादस्य कलहस्य कृते कुर्वन्ति। यदि दुष्ट व्यक्ति के पास विद्या हो जाए तो वह विद्या का उपयोग विवाद के लिए करता है। धनं प्राप्य अभिमानं कुर्वन्ति और धन को प्राप्त कर अभिमान करता है। शक्तेः उपयोगम अन्येभ्यः दुखदानाय कुर्वन्ति और शक्ति का उपयोग दूसरे लोगों को कष्ट पहुंचाने के लिए करता है। परंतु यदि सज्जनानां समीपे विद्या धन शक्तिः च भवन भवन्ति तदा ते एतेषाम् उपयोगं ज्ञानस्य कृते दानस्य कृते अन्येषां च रक्षणाय कुर्वन्ति। तो यदि सज्जन व्यक्ति के पास विद्या धन और शक्ति हो हो जाए होता है तो क्या करते हैं, तदा ते वे लोग इन सबों का उपयोग ज्ञान के लिए, दान के लिए और अन्य लोगों की रक्षा के लिए करते हैं। शब्दार्थ देख लें, मदाय अर्थात अहंकार के लिए, परेशान दूसरों के, परिपीडनाय सताने के लिए, खलस्य अर्थात दुष्ट का। अब हम लोग चलेंगे दूसरा श्लोक में। कहता है कि अयम निजः परो वेति गणना लघुचेतसाम उदारचरितानां तु वसुधैव कुटुंबकम। अयम निजः परो वेति गणना लघुचेतसाम उदारचरितानां तु वसुधैव कुटुंबकम। अन्वयः, अयम निजः परः वा इति गणना लघुचेतसाम उदारचरितानां तु वसुधा एव कुटुंबकम। सरलार्थः, अयम मम अस्ति, यह मेरा है, अयम च अपरस्य अस्ति, यह दूस, दूसरे का है। इति निम्न श्रेण्याः मानवाः चिन्तयन्ति। इस प्रकार की सोच निम्न कोटि के लोग रखते हैं।
परंतु उत्तमानां मानवानां कृते तो संपूर्ण संसार एव स्वपरिवारस्य तुल्यः भवति। जो उत्तम कोटि के व्यक्ति होते हैं, मानव होते हैं, उनके लिए तो संपूर्ण संसार एवं स्वपरिवार अपने परिवार के समान होते हैं, तुल्यः भवति। अब हम लोग चलें तीसरा तीसरा सुवचन में कहता है, महाजनस्य संसर्गः कस्य नोन्नतिकारकः पद्मपत्रस्थितं वारि धत्ते मुक्ताफलश्रियम्। फिर से एक बार, महाजनस्य संसर्गः कस्य नोन्नतिकारकः पद्मपत्रस्थितं वारि धत्ते मुक्ताफलश्रियम्। अन्वयः, महाजनस्य संसर्गः कस्य उन्नतिकारकः न, पद्मपत्रे स्थितं वारि मुक्ताफलश्रियं धत्ते। सरलार्थः, सज्जनानां मित्रता सर्वेषां जनानाम् उन्नतिं करोति। सज्जन व्यक्ति के साथ यदि आप मित्रता करते हैं तो वह सभी लोगों की उन्नति का कारण होता है। यथा कमलपत्रे स्थितं जलं मौक्तिकस्य रूपं धारयति। जिस प्रकार कमल के पत, पत्ते पर स्थित जल की, जल की बूंद क्या करता है तो मोती का स्वरूप धारण कर लेता है, उसी प्रकार तथा एव सज्जन पुरुषाणां मित्रतया दुष्टजनाः अपि सज्जनाः भवन्ति। सज्जन पुरुष के संगति होने जाने से, सज्जन पुरुष से, सज्जन पुरुष के साथ मित्रता हो जाने से दुष्ट जना, दुष्ट लोग भी सज्जन हो जाते हैं। कुछ शब्दार्थ देख लें। कहते हैं कि निजः अर्थात अपना, लघुचेतसाम छोटे हृदय वाले वालों का, की के, उदार चरिता नाम विशाल हृदय वालों का, की के, संसर्ग संगति, वारी अर्थात जल, धत्ते अर्थात धारण करता है। चौथा नंबर सुवचनानी में चलें, सुवचन में चलें। कहते हैं को भारः समर्थानां किम दूरम व्यवसायिनां, को विदेशः सविद्यानां कः परः प्रियवादिनां। को भारः समर्थानां किम दूरम व्यवसायिनां, को विदेशः सविद्यानां कः परः प्रियवादिनां। अन्वयः, समर्थानां भारः कः, समर्थ व्यक्ति के लिए भार क्या होता है। व्यवसायिनां दूरम किम, व्यवसाय करने वालों के लिए दूर क्या है। सविद्यानां विदेशः का, सविद्या विद्यावान व्यक्ति के लिए विदेश कौन है। प्रियवादिनां परः कः, प्रियवादी के लिए कौन अपना है, कौन पराया है। सरलार्थ, यथा शक्तियुक्त नरस्य कृते किमपि कार्यं भारं न भवति। जिस प्रकार शक्ति से युक्त व्यक्ति नर के लिए, मानव के लिए कोई भी कार्य भार के समान नहीं होता है।
व्यवसायिनां कृते किम अपि स्थानं दूरं न भवति। व्यवसायियों के लिए कोई भी स्थान दूर नहीं होता है। विदुषां कृते किमपि स्थानं विदेश तुल्यं न भवति। विदुषी, विदुषा अर्थात ज्ञानी लोगों के लिए कोई भी स्थान विदेश के समान नहीं होता। तथैव ये मानवाः प्रियवचनं वदन्ति तेषां कृते कोऽपि परकीयः न भवति। उसी प्रकार जो मानव प्रिय बोलते हैं उनके लिए ये मानवा प्रिय वचन प्रिय वचनम वदन्ति, जो मानव प्रिय वचन बोलते हैं उनके लिए तेषां कृते उनके लिए कोई भी परकीय, कोई भी दूसरा नहीं होता है। सभी लोग पूरे वसुधा अपना होता है। शब्दार्थ देख लें। व्यवसायी नाम व्यापारियों के, सविद्या नाम विद्वानों के, प्रियवादी नाम प्रिय बोलने वालों के। तो इसी प्रकार आपका पंचमः पाठ समाप्त हुआ। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में षष्ठा पाठ लेकर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। पुनः मिलामः।